नमस्ते दोस्तों, Kavita Kitchen Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ महाशिवरात्रि स्पेशल बहुत ही मज़ेदार, टेस्टी और क्रिस्पी साबूदाना वड़ा की रेसिपी। आज के इस वीडियो में मैं आपको साबूदाना वड़ा बनाने के सभी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी। इससे आपका साबूदाना वड़ा बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेगा और साथ ही फास्टिंग वाली चटनी भी बनाकर दिखाऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप साबूदाना लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसमें जो भी डस्ट वगैरह है वो निकल जाएगा। तो देखिए साबूदाना को हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। ध्यान रखिए जिस कप से आपने साबूदाना लिया है सेम उसी कप से हमें एक कप पानी लेना है। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से और इसके बाद हम इसे कवर करके सात से आठ घंटे या पूरी रात भर फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो साबूदाना को मैंने यहाँ पर पूरी रात भर फूलने के लिए छोड़ दिया था। देखिए साबूदाना बहुत ही अच्छे से फूल चुका है और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट, हर एक दाना खिला खिला है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। बस ऐसे ही साबूदाना हमें वड़ा बनाने के लिए चाहिए। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डालेंगे तो साबूदाना वड़ा बहुत ही ऑयली बनेगा। इसीलिए जब भी आप साबूदाना वड़ा बनाएं तो जिस कप से साबूदाना लिया है सेम उसी कप से आपको पानी को डालना है। इसके बाद हम इसमें एक कप पीसी हुई मूंगफली डालेंगे। मूंगफली को हमने रोस्ट करके पीसा है। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच दरदरी कुटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसके साथ ही आधा चम्मच काला नमक डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इसमें काली मिर्च का पाउडर या जीरे का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर फास्टिंग वाला वड़ा बना रही हूँ, इसलिए मैंने सिर्फ हरी मिर्च का ही इस्तेमाल किया है। तो देखिए सभी मिश्रण को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब बारी आती है इसमें आलू डालने की। तो मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलू को पहले ही उबाल कर ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब हम इसे इस तरह से ग्रेट करेंगे। तो जब भी आप sabudana vada बनाएं इससे तीन से चार घंटे पहले आलू को उबाल कर इस तरह से ठंडा होने के लिए रख दें रूम टेम्परेचर पे या फ्रीज में। इससे आपके साबूदाना वड़ा का डो जो है एकदम टाइट बन के तैयार होगा और वड़े भी ऑयल फ्री बनेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब हम इस आलू को साबूदाना में डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और इस तरह इसे हाथों से मसलते हुए अच्छे से डो बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए साबूदाना और आलू को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है।
अब हम हाथों को पानी लगाकर इसके वड़े बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने हाथों को पानी लगाए। अब हम थोड़ा-थोड़ा मिश्रण लेके इसके इस तरह से बॉल बनाएंगे और फिर उंगलियों से ऐसे हल्का सा प्रेस करेंगे। तो देखिए एक वड़ा बनके तैयार है। अब हम इसे प्लेट में रखेंगे। सेम इसी तरह दूसरा वड़ा भी हम बनाएंगे। तो देखिए दूसरा वड़ा भी बनकर तैयार हो गया है। अब हम बचे हुए वड़ों को इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सभी वड़ों को हमने अच्छे से बना लिया है। अब हम चलते इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो इसके लिए हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रखेंगे। तेल गरम हो रहा है तब तक हम बस दो मिनट में चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग जार लिया है। अब हम इसमें ये आधा कप रोस्ट की हुई मूंगफली डालेंगे। मूंगफली को मैंने रोस्ट करके इसका छिलका निकाल लिया है। इसे हम मिक्सिंग जार में डालेंगे। इसके बाद हम इसमें दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे, एक चम्मच दही, आधा चम्मच सेंधा नमक, थोड़ा सा धनिया पत्ता और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर चटनी को अच्छे से पीस लेंगे। तो देखिए चटनी को हमने अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकालेंगे। तो देखिए चटनी तैयार हो चुकी है और तेल भी यहाँ पर गर्म हो गया है। तो अब हम वड़ों को फ्राई करने के लिए डालेंगे। तेल काफ़ी गर्म है इसलिए हम इसे सावधानी से डालें। तो देखिए एक बार में मैंने यहाँ पर चार वड़ों को डाल दिया है। आप अपने तेल के हिसाब से वड़ों को कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे वड़ों को हम सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। यानी कि जब तक वड़े जो है गोल्डन ब्राउन ना हो तब तक हम वड़ों को अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए वड़े एक साइड से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें दूसरी साइड पलट देंगे ताकि वड़े जो है दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए।
सात से आठ मिनट के लगभग हो चुके हैं और वड़ों का कलर पहले से काफ़ी चेंज हो गया है। तो देखिए साबूदाना वड़े यहाँ पर बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे नैपकिन पेपर पे निकाल लेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। तो अब हम बचे हुए वड़ों को भी इस तरह से फ्राई करके तैयार करेंगे। इन्हें भी हम तेल में डाल देंगे। तो देखिए बचे हुए साबूदाना वड़े भी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसे भी हम नैपकिन पेपर पे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सभी वड़े जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। मैं आपको चारों तरफ से दिखाऊंगी। तो लग रहे हैं ना एकदम क्रिस्पी। तो अब हम करेंगे इसकी प्लेटिंग। तो देखिए बहुत ही बढ़िया साबूदाना वड़े बनके तैयार हो गए हैं। अब हम इसके बीच में मूंगफली की चटनी रख देंगे। तो देखिए काफ़ी कलरफुल लग रहा है दिखने में। मैं इसमें से एक वड़ा आपको तोड़ के दिखाऊंगी। तो देखिए एकदम परफेक्ट, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी साबूदाना वड़ा बनके तैयार हो गया है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें मूंगफली की चटनी के साथ। तो यहीं पे ख़त्म होती है आज की हमारी ये साबूदाना वड़ा की रेसिपी। तो फ्रेंड्स I hope आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।